आज सही में एक्साइटमेंट का लेवल कुछ ज़्यादा ही है, क्योंकि कुछ ऐसा हो रहा है, मतलब अभी तो मैं आपको नहीं बता रहा, आप लोग ब्लॉग चैनल के ऊपर देख लेना, लेकिन कुछ ऐसा है जो मैं बचपन से चाह रहा था, ठीक है। तो <laughs> उसकी एक्साइटमेंट आपको शायद वीडियो में भी ज़्यादा दिख सकती है, और सही बात यह है, एक्साइटेड होकर वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप की बात करते हैं, तो लास्ट वीक से इस हफ्ते रॉ की व्यूअरशिप का हाल बेहाल हो गया, क्योंकि लास्ट वीक की व्यूअरशिप थी one point six one four million viewers, लेकिन इस हफ्ते ये दो परसेंट घट गई और रॉ की व्यूअरशिप मिली है one point five eight one million viewers. Definitely इससे तो विंस मैकमैहन एक्साइटेड नहीं होंगे। बैकलैश के लिए गो होम एडिशन था, बावजूद इसके कुछ ऐसा खास फायदा हुआ नहीं है। और वैसे भी रेसलमेनिया के अराउंड डब्ल्यू डब्ल्यू रॉ ने देख लिया ना दो मिलियन के आसपास के दिन, अब वो वो दिन नहीं आने वाले, अब अगली रेसलमेनिया का वेट करना। बट हाँ, ये जो व्यूअरशिप है वन पॉइंट फाइव आ रही है, रॉ की व्यूअरशिप वन पॉइंट फाइव, मतलब आज से तीन चार साल पहले कोई ऐसे बोलता तो कहता है जा भाई पागल हो गया तू, बट रियलिटी कुछ ऐसी है। देखो डब्ल्यू डब्ल्यू की रेटिंग्स भले ही कम आ रही है, लेकिन प्रो रेसलिंग इंडस्ट्री के अंदर, इस बिजनेस के अंदर कैसे डोमिनेट कर रही है डब्ल्यू डब्ल्यू, वो आप लोग देख सकते हो सॉरी पिक्चर के साथ में, जो कि 2020 ईयर टू डेट का गूगल सर्चेज है रेसलिंग कंपनीज के लिए। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो भाई एक तरफा खेल चल रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू का। 80% जो सर्चेज हैं वो सिर्फ डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए हैं, बाकी के जो बीस परसेंट हैं वो दूसरी कंपनी के लिए। और ए डब्ल्यू को भी अगर आप लोग देखो, जिसको कहते हैं कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू के कॉम्पिटिशन में है, अगर आप उनके कंपैरिजन में देखो तो भाई सेकंड नंबर पर भी वो है, लेकिन बारह परसेंट के साथ में है। तो देख रहे हो क्या बाकी और की तरफ से देखने की कोई जरूरत ही नहीं। एन जी पी डब्ल्यू पाँच परसेंट पे, बाकी तो फिर भाई ऐसे छोटा मोटा ही सीन चल रहा है। तो इस तरीके से तभी कहते हैं ना कि रेसलिंग का मतलब बहुत सारे लोगों के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू होता है, तो क्लियरली इस बात से पता चल रहा है कि कैसे डब्ल्यू डब्ल्यू का भाई दबदबा है, उनका भी जोर है पूरा इस रेसलिंग इंडस्ट्री के अंदर। अब रेसलिंग इंडस्ट्री के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू का जोर है, लेकिन सुपरस्टार्स में किस किस का जोर है आप लोग इस वाले ग्राफ के साथ देख सकते हो। ये अप्रैल दो हज़ार बाईस में जो है सबसे ज़्यादा सर्च की गई रेसलिंग पर्सनैलिटीज़ हैं, और सबसे ऊपर यहाँ पर जिनको सर्च किया गया है वो है रोमन रेंस, उसके बाद है ब्रॉक लेसनर, फिर यहाँ पर Steve Austin, Cody Rhodes and Triple H का नाम है। तो आप लोग देख सकते हो कि लिस्ट में शुरुआत में तो सारे डब्ल्यू डब्ल्यू के ही हैं। यहाँ पर जो मुझे पहले ए डब्ल्यू के सुपरस्टार दिख रहे हैं वो पॉल वाइट है, यानी कि बिग शो है। उसके बाद यहाँ पर और भी नाम है, जैसे कि अगर हम आसपास देखें तो जॉन मॉक्सली का भी नाम है, जेफ हार्डी का भी नाम है। तो आप देख सकते हो रोमन रेंस का भी तहलका चल रहा है, एक तरफ डब्ल्यू डब्ल्यू का और एक तरफ रोमन रेंस का, क्योंकि उनको भी बहुत सारे लोग जो है सर्च कर रहे हैं इंटरनेट के ऊपर। और वैसे भी ये स्टार्ट हमेशा ही रहता है, क्योंकि ट्रेंडिंग टॉपिक तो हमेशा रहता ही है रोमन रेंस का, कुछ ना कुछ उनके साथ सीन में चल ही रहा होता है। अभी उनका ट्रैवल चीफ वाला गेमिंग चल रहा है, तो इस वजह से उनकी जो डिमांड है इंटरनेट के ऊपर वो बहुत ज़्यादा है। ओमोस के अभी जो हमको मैनेजर हैं वो एमवीपी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ओरिजिनली डब्ल्यू डब्ल्यू ने शायद इसका कुछ और ही प्लान किया था। मैलकॉम बेविंस, जिनको आप लोगों ने शुरुआत में देखा होगा इंदु शेर के साथ में ज़्यादा, उनसे आप लोगों ने याद करते होगे। तो एन एक्स टी के ऊपर वैसे उन्होंने और भी सुपरस्टार्स को जो है ऐसे वो किया हुआ है, अब तो वो रिलीज हो गए खैर। तो उनके प्लान्स थे कि वो ओमोस के मैनेजर बनेंगे, हालांकि वो प्लान्स बाद में चेंज हो गए और उसके बाद जो है हमको जो एमवीपी है वो मैनेजर देखने को मिले। तो अगर ऐसा सीन होता वैसे तो हमको जो बॉबी लैशली और बॉबी लैशली और ओमोस की राइवलरी देखने को मिल रही, शायद वो नहीं देखने को मिलती, क्योंकि ये राइवलरी होने के पीछे रीज़न एमवीपी हैं बड़े, क्योंकि उन्होंने तो धोखाधड़ी करी थी ना। वैसे सही भी है, एमवीपी मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छे तरीके से उनको लीड कर सकते हैं। ओमोस वैसे जायंट हैं।
एक जायंट से प्रॉपर बढ़िया वाला अच्छा वाला सुपरस्टार बनाने के लिए, तराशने के लिए एमवीपी जैसे बंदे की तो वैसे उनको ज़रूरत पड़ेगी। अब देखो आ, हमको रिसेंटली रॉ के एपिसोड में रियूनियन देखने को मिला किसका, AJ Styles and Finn Balor का, और वो रीयूनाइट हुए। और बैक स्टेज उनका जब इंटरव्यू होता है तो एजे स्टाइल्स इस बात से काफ़ी खुश थे कि भैया देखो कैसे हम जो बंदे हैं वो दोबारा सब एक साथ आ चुके हैं, सेम पेज के ऊपर आ चुके हैं। अब जहाँ तक आप लोग बात कर रहे हो इनके ज़्यादा टाइम एक साथ रहने की, तो ऐसे कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू के मेजर प्लान अभी है नहीं कि इनको लॉन्ग टर्म में कोई टैग टीम के तौर पे फॉर्म करना है, क्योंकि एजे स्टाइल्स की जो स्टोरी लाइन है वो अलग है एज के साथ में, फिन बैलर और डेमियन प्रीस्ट के पंगे थे कुछ, इसलिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने इनको मिक्स में लाके एक साथ टीम में डाल दिया। बाकी इनको ज़्यादा लंबे रखने का कुछ प्लान है नहीं। और रिएक्शन तो एजे स्टाइल्स और फिन बैलर ने दोनों ने दिए ही अपने सोशल मीडिया के ऊपर, जहाँ पर दोनों बंदे ही बड़े खुश हैं कि हम जो है एक साथ फिर से आ चुके हैं। वैसे लास्ट टाइम ये एक साथ तब थे ना जब टीएलसी में मैच था बैलर और एजे स्टाइल्स का, या उसके उसके बाद भी एक साथ हुए, मुझे याद नहीं आ रहा। बट हाँ, जब भी दोनों सामने आते हैं ना एक साथ टेलीविजन के ऊपर, तो कहीं ना कहीं इसको देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। वीर महान तो भाई कतई हैंडसम पे हैंडसम हुए जा रहे हैं। आप लोग उनकी पिक्चर देख सकते हो जो कि उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे डाली है और लिखा है इट शुड बी इलीगल. अब इलीगल क्या है, उन्होंने कहा कि इतना ज़्यादा कोई अच्छा दिख सकता है, ये चीज़ इलीगल होनी चाहिए। और गाइस वीर महान ने रिसेंटली ये भी बताया था कि जब वो आए थे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, मतलब जब उनका भी डेब्यू होने वाला था, तो उनकी अंडरटेकर से क्या बात हुई थी। उन्होंने कहा कि एक दो बार जब मैं परफॉर्मेंस सेंटर के अंदर था तो मैं अंडरटेकर के साथ वहां पर इंटरेक्ट मैंने किया, लेकिन अभी जब आ, मैं अपना डेब्यू करने ही वाला था तो मैं अंडरटेकर के पास गया और उन्होंने कहा कि हाँ ये तुम्हारा मूवमेंट है, और वीर महान भी कहते हैं कि वो इसके लिए तैयार हैं। और उन्होंने ये भी इस बारे में भी बात की कि कैसे उनका जो रेसलिंग गियर है वो हमारे इंडियन कल्चर को दिखाता है, तो इस वजह से वो काफ़ी खुश है कि जैसे वो अपने अपने पिताजी को, अपने ग्रैंडफादर को उन्होंने ऐसे धोती पहनते हुए देखा था और वो खुद इसको टेलीविजन के ऊपर करके आ रहे हैं। उसके बाद जो हमको उनके फोरहेड पे देखने को मिलता है वो सब भी हमारे कल्चर में आता है, आपको पता है। तो इस हिसाब से वीर महान काफ़ी खुश हैं कि वो अपने कल्चर को दिखा पा रहे हैं और उनका कि हमारा इंडिया का जो कल्चर है वो सबसे ब्यूटीफुल है, और उन्होंने हम इंडियन फैंस की भी तारीफ की हुई है, ये अपने इंटरव्यू के अंदर उन्होंने सारी चीज़ें कही। तो भाई वीर महान तो अब जलवे दिखा रहे हैं। आई होप स्क्वॉश मैचेस के बाद उनके लिए कुछ बड़े अपोनेंट भी आए, और जब वो बड़े अपोनेंट आएंगे तब मैं उम्मीद करता हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ उनके साथ इंटरेस्टिंग करे, क्योंकि अभी स्क्वॉश मैचेस के अंदर तो हमने कई बार देखा है ना ऐसे सुपरस्टार जीतते रहते हैं, लेकिन जब मेन फ्यूड की बारी आती है तब कचरा हो जाता है। आई होप इस बार वो नहीं हो रहा। रोमन रेंस के लिए क्या ये डब्ल्यू डब्ल्यू के पास परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है उनसे एक चैंपियनशिप लूटने के लिए? अब आपको पता है six man tag team match हो रहा है रेसलमेनिया बैकलैश के अंदर, जो कि ओरिजिनली होना था एक टाइटल यूनिफिकेशन वाला मैच, लेकिन अब वो six man tag team match बन गया। अब यहाँ पर टाइटल यूनिफिकेशन कोई है नहीं। लेकिन आपको पता होगा रोमन रेंस ने ये कहा था कि अगर ये मैच हो रहा है तो ये चैंपियनशिप के लिए होगा, क्योंकि रोमन रेंस क्यों लड़ रहे हैं आर के ब्रो से, उसके पीछे रीजन यही है कि उनको चैंपियनशिप चाहिए थी, बट अब उसका कोई प्लान ही नहीं है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पर एक नया तरीका ढूंढ सकती है अगर उनको रोमन रेंस के पास से एक चैंपियनशिप लेनी है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू का टाइटल यूनिफाई करने का मतलब इस बार ये नहीं था कि दो चैंपियनशिप मिल जाएंगी, जैसे हम लोगों ने वो रैंडी ऑर्टन जॉनसन वाले केस में देखा था, वैसा डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब नहीं था। डब्ल्यू डब्ल्यू को अभी भी दोनों टाइटल्स को सेपरेट करना है, और दोनों टाइटल जब किसी बंदे के पास होते हैं तो आपको पता है एक टाइटल तो उससे डब्ल्यू डब्ल्यू लूट ही लेती है, आज नहीं तो कल। तो गाइस यहाँ पे सीन ऐसा हो सकता है, ये एक पॉसिबल आइडिया है कि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू को रोमन रेंस की एक चैंपियनशिप लूटनी है, फिर चाहे वो यूनिवर्सल चैंपियनशिप हो, डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप हो, शायद ये एक परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है। कैसे?
ऐसे कि रोमन रेंस अपनी six man tag team championship match के अंदर championship six man tag team match के अंदर अपनी चैंपियनशिप को ऑन the line रख देंगे और हो सकता है कि ऊसोस की वजह से रोमन रेंस अपनी चैंपियनशिप हार जाए। मतलब सीन कुछ ऐसा होगा कि दोनों टीम्स लड़ेंगी और अगर रोमन रेंस कहेंगे मेरी चैंपियनशिप ऑन द लाइन है, अगर मेरी टीम हारती है तो उसमें रोमन रेंस को पिन भी नहीं होना पड़ेगा और उसके पास जो उनकी चैंपियनशिप है वो भी लुट जाएगी। बट ये काफी वियर्ड है कि कोई चैंपियनशिप ऑन द लाइन ही नहीं है, क्योंकि रोमन रेंस का तो मेन मकसद ही आर के ब्रो के साथ उलझने का ये था कि उनको गोल्ड जो है उनको टाइटल यूनिफाई करवाना है, उनको वो चैंपियनशिप चाहिए। तो मेरे ख्याल से अभी शायद यहाँ पर कुछ चेंज हो सकता है। अगर normally six man tag team match है तो उतना इसका सेंस सही बताऊं तो नहीं बन रहा है। I think W W यहाँ पर कुछ करने वाली है, बट अभी उसकी गारंटी नहीं है क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर उनके प्लान्स हमेशा ही चेंज होते रहते हैं। तो देखते हैं क्या इस six man tag team match के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू जो है चेंजेस करती है। और जो हमारी फाइनल अपडेट है वो भी रोमन रेंस से जुड़ी हुई है। क्या आपको बिग डॉग बहुत जल्दी देखने को मिलेंगे? बिग डॉग, बिग डॉग से मेरा मतलब क्या हमको बेबी फेस टर्न फिर से देखने को मिलेगा रोमन रेंस का? आपको पता है काफी टाइम पहले मैंने आपको ये रिपोर्ट बताई थी कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने रोमन रेंस को हील तो बनाया है, लेकिन इवेंचुअली उनका प्लान रोमन रेंस को फेस रखने का ही है कंपनी के अंदर। एक पॉइंट पर जाकर जब वो इतने ज्यादा पॉपुलर हो जाएंगे अपने हील पर्सोना के साथ कि फैंस उनका बेफेस वाला कैरेक्टर भी पसंद करेंगे, तो उस पॉइंट तक जाकर डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन रेंस को हील रखने वाली है और उसके बाद जो है वो फेस सुपरस्टार बन जाएंगे। रिसेंटली लाइव इवेंट्स के अंदर भी हम लोगों ने देखा कि रोमन रेंस ने जो है बेफेस वाले प्रोमो कट किए। और गाइस एक चीज नोटिस करी, आ, काफी सारी डर्ट शीट के ऊपर मैंने देखा कि ऐसा करके कॉमेंट्री टेबल से बताया जा रहा था कि रोमन रेंस को मिक्स्ड रिएक्शन मिल रहे हैं। और यूजुअली अगर कोई बंदा हील होता है तो डब्ल्यू डब्ल्यू बात करती है उसके कमेंट्री की तरफ से उनके उसके बारे में नेगेटिव बातें की जाती है, कोई फेस होता है तो उसको अच्छा दिखाने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पर स्पेशली पॉइंट आउट किया कि रोमन रेंस को मिक्स्ड रिएक्शन मिल रहे हैं। इस बार ये नहीं था, ये नहीं था कि रोमन रेंस को एक्नॉलेज नहीं किया जा रहा। तो शायद ये एक हिंट है कि कमेंट्री से जब हमको ये सुनने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ बेफेस वाला टच इसके अंदर है, तो शायद हमको रोमन रेंस का बेफेस टर्न जल्दी देखने को मिल जाए। अब ये कितना जल्दी हो सकता है? हो सकता है जल्दी का मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए एक डेढ़ साल हो, क्योंकि मेरे हिसाब से तो <laughs> रोमन रेंस को सालों तक बेफेस नहीं बनना चाहिए, अभी उनको हील कैरेक्टर में रहना चाहिए। लेकिन क्योंकि विंस मैकमैहन को रोमन रेंस बेफेस बना के लाने थे कंपनी के अंदर, उनका बचपन से, बचपन से सॉरी, उनका जब से रोमन रेंस आए तब से यही ड्रीम था, मेरे बचपन का ड्रीम हो रहा है ना पूरा, तो इसलिए मेरे दिमाग में ऐसा आ रहा। तो, तो विंस मैकमैहन क्योंकि रोमन रेंस को ऐसे ही पसंद करते हैं तो शायद उनके कैरेक्टर में वो चेंज कर दें, क्योंकि वो सोचेंगे भाई अब ये बंदा हील बन गया, इसको पॉपुलैरिटी मिल गई है, सब इसको पसंद कर रहे हैं, अब क्यों ना इसको फेस बना देते हैं। तो ये कुछ यहाँ पर सीन है। मेरे ख्याल से अभी इसमें टाइम है, बट कहीं रश करके विंस मैकमैहन ने जल्दीबाजी कर दी तो भाई कचरा हो सकता है यहाँ पर। बाकी आपके इसके ऊपर क्या थॉट्स है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर देना, and see you guys in my next video.